Hi everyone, welcome to Magnet Brains Hindi Medium. This is your English educator Palak Rakhyani. इस सेशन में हम शुरुआत करेंगे एकदम brand new chapter, chapter number 8, जिसका नाम है little girls wiser than men. Lesson 8 है भाई ये, और इसमें जो है हम पढ़ेंगे कैसे दो फ्रेंड्स की कहानी है, बहुत ही मज़ेदार स्टोरी है ये, और कैसे जो है उनके बीच में छोटी मोटी लड़ाई होती है एंड आगे जाके लोगों को उनसे कुछ सीखने को मिलता है। अब because the title says little girls wiser than men, तो कैसे जो है ये छोटी बच्चियाँ, मेन का मतलब यहाँ किसी एक इंसान से नहीं है, लोगों से है, ह्यूमन से है, कि कैसे जो है ये छोटे बच्चे बाकी बड़े, इवन जो बाकी बड़े लोग हैं उनसे कितने ज़्यादा बुद्धिमान हैं और समझदार हैं। तो वीडियो के बिल्कुल एंड तक बने रहना ताकि आपके सारे डाउट्स जो हैं क्लियर हो जाएं। Magnet Brains Hindi Medium एक ऐसा चैनल है जो आपको प्रोवाइड करता है 7 से लेके ट्वेल्थ क्लास तक बिल्कुल ही free of cost education, and even यहाँ पे आपको मिलती हैं बुक्स एंड ई बुक्स भी, जिन्हें आप डिस्क्रिप्शन की लिंक से अवेल कर सकते हैं। Let's begin with this session. Now coming to little girls wiser than men, तो आपको बता दूं क्योंकि ऑलरेडी आपके जो है लेसन में, बुक में यहाँ पे दिया नहीं गया था राइटर के बारे में इतना, तो मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पे राइटर का नाम ही सिर्फ दिया था। थोड़ी इनकी कहानी बता देती हूँ ये कौन थे, क्योंकि यार राइटर हैं, लिखा है इन्होंने इतनी बढ़िया कहानी। तो राइटर का बेटा नाम है, ऑथर का नाम है लियो टॉल्स्टॉय, और इन्होंने जो है, इन्होंने ये एक पैसेज लिखा था जिसे पब्लिश किया गया था 1885 में। ये एक रशियन राइटर हैं, है ना, रशियन राइटर हैं, एंड इवन इन्हें नोबेल प्राइज़ भी मिल चुका है लिटरेचर में। काफ़ी इंटरेस्टिंग और बहुत ही मैं बोलती हूँ ना सीख देने वाली कहानी है फॉरगिवनेस के ऊपर। तो शुरुआत करते हैं इस लेसन की क्विकली से। It was an early Easter, sledging was only just over. Now still lay in the yards and water ran in streams down the village street. So जैसे कोई कहानी आम स्टार्ट होती है तो वैसे ही इन्होंने शुरुआत की है कहानी। It was early Easter, Easter का त्यौहार था। अर्ली ईस्टर यानी क्या, ईस्टर का त्यौहार बहुत ही होता है ना, त्यौहार आगे पीछे होता है, तो त्यौहार जो है जल्दी आ चुका था ईस्टर का, तब की बात कर रहे हैं, शुरुआती था ईस्टर का दौर। Sledging was only just over. अब स्लेजिंग क्या होता है, जो बर्फीले इलाके होते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो, तो स्लेज बेसिकली एक ऐसी कोई राइड होती है जिसमें आप बर्फ़ पे राइड कर सकते हो। अब भाई रोड पे चलाने के लिए गाड़ी वगैरह है, लेकिन बर्फ़ पे हम सेम चीज़ तो चला नहीं सकते, तो आइस पे, स्नो पे जो है स्लेज चलाया जाता है, तो उसी वर्क को हम कहते हैं स्लेजिंग। यहाँ पे आप देख सकते हो तो छोटी बच्चियाँ स्लेजिंग कर रही हैं, तो बता रहे हैं sledging was only just over. Early Easter था और अभी अभी स्लेजिंग करना बंद हुई होगी, और जो है पानी आपको दिख रहा है स्ट्रीट से, क्योंकि अब बर्फ़ जो है पिघलने लगेगी। स्लेजिंग कब ओवर होगी, जब थोड़ा गर्मी का मौसम आएगा और बर्फ़ जो है पिघलने लगेगी, तो वही पानी जो है स्ट्रीम्स के तौर पे विलेज स्ट्रीट से होता हुआ जा रहा था। तो ये बेसिकली क्या है, लेसन की शुरुआत है। अब अगेन मैं आपको बता दूं कि जब भी हम पढ़ेंगे, मैंने आपके कन्वीनियंस के लिए हिंदी ट्रांसलेशन भी दिया है। But again in English you need to answer only in English language. आप हिंदी तो लिख के नहीं आओगे एग्जाम्स में, तो आपको अपने आप को कैसे ट्रेन करना है कि जब मैं इंग्लिश में पढ़ा रही हूँ तभी आप समझने की कोशिश करें। And because my maximum explanation is in Hindi only, तो इसकी अपन को कम ज़रूरत पड़ेगी। फिर भी रेफरेंस लिए दिया हुआ है, है ना। शुरुआती ईस्टर का समय था, बर्फ़ में गाड़ी चलाना ख़त्म हुआ था, बर्फ़ अभी भी थी, थोड़े गांव की गलियों में पानी बहने लगा था, थोड़ी थोड़ी बर्फ़ थी, थोड़ी पिघल रही थी, लाइक that. ओके, चलिए अब शुरुआत करते हैं हमारे मेन जो दोनों हीरोइंस हैं, टू लिटिल गर्ल्स की बात है यहाँ पे। Two little girls from different houses happened to meet in a lane between two homesteads where the dirty water after running through the farmyards had formed a large puddle. तो दो छोटी लड़कियों की कहानी है यहाँ पे, जो कि अलग-अलग घरों से रहती थी, अलग-अलग घरों में, यानी वो बहनें नहीं थी, दो डिफरेंट घरों में रहती थी। एंड वो कहाँ पे मिली, they met in a lane between two homestead. अब बेटा होमस्टेड क्या होता है, एक घर होता है, एक स्पेशली एक बहुत बड़ा सा एरिया नहीं होता जैसे फार्म हाउस जैसा। अब वहीं पे जो है होमस्टेड के बीच में वो मिली थी, वहां से एक लेन होगी। मान लो एक इतना बड़ा सा घर का एरिया है, यहाँ पे एक घर है ना, फिर यहाँ पे एक घर, ठीक है, बहुत ही गंदे घर बना रही हूँ मैं, पर घर समझ जाओ। और उसके बीच में मान लो एक लेन है, तो वहां पे उस लेन में वो मिली जहाँ पे फार्म से जैसे खेत वगैरह होते हैं, तो वहां से मान लो आपने खेती वेती करी, पानी वानी डाला, तो पानी बह के एक जगह पे आ जाता है, तो वो ऐसे पानी इकट्ठा होता गया और एक लार्ज पडल बना दिया। पडल बेसिकली क्या होता है, एक अपन जैसे मैं हिंदी में बताऊँ गड्ढा कहते हैं ना, पानी के गड्ढे बच जाते हैं, गड्ढा होता है बारिश में और जैसे उसमें पानी भर जाता है तो आप उस पर स्प्लैश भी कर सकते हो। कुछ बच्चों को देखा होगा बढ़िया वहाँ पे जंप करते हैं, तो ऐसे एक लार्ज पडल बन गया। अब दो लड़कियों में से एक लड़की काफी छोटी थी, one girl was very small, the other a little bigger, यानी एक लड़की छोटी थी उम्र में थोड़ी और एक बड़ी थी। Their mothers had dressed them both in new frocks. उनकी माओ ने उन्हें जो है, अब अर्ली ईस्टर के बाद था तो मस्त जो है नई नई उन्हें फ्रॉक पहनाई थी। The little one wore a blue frock, the other a yellow print, and both had red handkerchiefs on their head. जो छोटी वाली है, छोटी वाली ने कौन से कलर की फ्रॉक पहनी थी? ब्लू कलर की फ्रॉक पहनी थी। The other a yellow print, और दूसरी वाली ने एक येलो प्रिंट की फ्रॉक पहनी थी। और दोनों के हाथ में रेड कलर के हैंकरचीफ यानी हैंकी थे, रुमाल थे, जो कि उनके सर पे ऐसे बंधे हुए थे। ठीक है, क्लियर है बिल्कुल। They had just come from church when they met, and first they showed each other their finery and then they began to play. यानी अब यार आप इमेजिन करो, बच्चे हैं यार, बच्चे तो देख के आपस में जल्दी से दोस्त बन जाते हैं और खेलने लगते हैं। तो यहाँ पे वो लोग मस्त ड्रेस करके गई थी और उस वक्त वो चर्च से वापस आ रही थी जब वो मिली, और उन्होंने जो है मिलके, यार आप मस्त ड्रेस पहनते हो नहीं तो आप अपनी ड्रेस दिखाते हो ना कि यार ये देख मेरी फ्रॉक नहीं नहीं मम्मी लाई है, देख मैंने हेड पे ये पहना है, मैंने ये ज्वेलरी पहना है, इयररिंग्स देख, और ये देखो, काफ़ी चलता है यार ये सब।
तो एंड स्पेशली गर्ल्स में तो काफ़ी है यार, एंड इवन बॉयज़ भी करते हैं यार, ऐसा नहीं है ना, लड़के भी दिखाते हैं भाई देख नई जैकेट है। सो, यानी वो लड़कियां जो है अपनी फाइनरी, फाइनरी का मतलब है ब्यूटीफुल क्लॉथ्स एंड ज्वेलरी, यानी जो भी आपने बढ़िया बढ़िया चीज़ें पहनी है वो एक दूसरे को दिखाती हैं। And then they began to play. So first they showed किया ये देख मैंने ये पहना है, ये पहना है, एंड then जो है वो खेलना शुरू करती हैं। Soon the fancy took them to splash about in the water, and the smaller one was going to step into the puddle, shoes and all, when the elder checked her. अब जो है, एंड ये फैंसी ना हम सबको भी होती है, ऑल्दो अब हम बड़े हो गए हैं तो जाते नहीं हैं। कभी भी हमको जो है ना बारिश है ऐसे इस मौसम में पानी भरा हुआ दिख जाए तो बड़ा मन करता है ना उस पानी में जाओ एकदम स्प्लैश करो या छपाक करना। बट अब जो है उन दोनों का मन किया करने का, और जो स्मॉलर वन है, अब दो हैं भाई, एक यंग है और एक बड़ी थी, तो जो छोटी वाली थी उसने क्या किया, वो बस जाने ही वाली थी, वो तो छोटी है उसमें तो दिमाग नहीं था, तो वो जो है अपनी बढ़िया फ्रॉक पहन के ही she was going to step into the puddle when the elder checked her. अब दूसरी वाली थोड़ी बड़ी थी, थोड़ी समझदार थी, तो वो उसको चेक यानी उसको जाके बोलती है, क्या बोलती है देखते हैं। Don't go in so, Malasha, said she. Your mother will scold you. I will take off my shoes and stockings and you take off yours. यानी overhead if you can see inverted commas, double inverted commas दिख रहे हैं, तो यहाँ पे वो वर्ड्स बोल रही है। क्या बोल रही है? डोंट गो, अंदर मत जाओ। और क्या नाम लिया? मलाशा। तो फाइनली यानी नाम से पर्दा उठ चुका है, जो छोटी वाली थी बच्ची उसका नाम क्या था? मलाशा। ठीक है, वो कहती है अंदर मत जाओ, तुम्हारी मम्मी तुम्हें डांट लगाएगी। एक काम ऐसा करते हैं कि मैं जो है अपने जूते और स्टॉकिंग्स उतार लेती हूँ, तुम भी अपने जूते और स्टॉकिंग उतार लो। आई होप स्टॉकिंग समझते हो आप कैसे होते हैं। स्टॉकिंग्स सॉक्स टाइप के होते हैं, थोड़े ट्रांसपेरेंट होते हैं एंड जो है आपके लेग्स के ऊपर तक आते हैं, जस्ट लाइक सॉक्स होते हैं स्टॉकिंग्स, लेकिन थोड़े बड़े होते हैं। ठीक है, तो वो कहते हैं कि भाई शूज़ और स्टॉकिंग्स मैं उतारती हूँ, तुम भी अपने उतार लो shoes and stockings. They did so and then picking up their skirts began walking towards each other through the puddle. The water came up to Malasha's ankles and she said, It is deep, Akolia, I'm afraid. तो they did so यानी उन दोनों ने ऐसा किया, जूते और स्टॉकिंग्स उतार लिए। ठीक है, पिकिंग अप द स्कर्ट्स यानी मन तो दोनों का, या बड़ी वाली भी इतनी बड़ी तो नहीं थी, थे तो दोनों ही बच्चे यार। तो उसने क्या किया, दोनों ने अपनी स्कर्ट्स उठाई और धीरे धीरे जो है पडल में जाने लगे, है ना। पडल जैसे मैं बता चुकी हूँ, डेफिनेशन दी है पडल की, small shadow pool of liquid spread on the ground. ठीक, अब the water came up to Malasha's ankles and she said, क्योंकि मलाशा यार छोटू सी थी है ना, उससे थोड़ी छोटी थी, तो उसके एंकल तक जो है पानी आने लगा ऊपर, तो वो बोलने लगी it is deep Akolia I am afraid. तो इससे क्या पर्दाफाश होता है दूसरी वाली के भी नाम से, यानी फाइनली हमें दोनों के नाम पता पता चल चुके हैं। जो यंगर वाली बच्ची थी दैट वाज मलाशा एंड जो ओल्डर थी दैट वाज अकुल्या। तो ये दोनों के नाम है। मलाशा कहती है इट इज डीप, यार गहरा है बहुत ही पडल। अकुल्या को कहती है I am afraid, I am afraid यानी मुझे डर लग रहा है। आगे देखते हैं क्या करती हैं।
नेक्स्ट आते हैं, यार हिंदी तो पूरा मैंने बताया ही है तो मुझे लगता है समझ ही गए होगे, ठीक है। चलो आगे आओ। अब क्या कहानी थी, वो बोलती है come on reply the other, don't be frightened, it won't get any deeper. यहाँ पे दी अदर से किसका कहने का मतलब है इनका, दी अदर यानी अकोल्या। अकोल्या मलाशा को बोलती है कि यार कम ऑन आ जाओ, ज़्यादा डरो मत, ज़्यादा डीप नहीं होगा, it won't get any deeper यानी इससे ज़्यादा गहरा नहीं होगा। When they got near one another, Akulya said, Mind Malasha, don't splash, walk carefully. तो जब वो एक दूसरे के पास आने लगे चलते चलते, तो अकुल्या ने कहा, अकुल्या यानी जो बड़ी वाली लड़की थी, उसने कहा माइंड मलाशा, सावधान मलाशा, डोंट स्प्लैश, स्प्लैश यानी एकदम छपाक मत जंप करना, है ना, वॉक केयरफुली, ध्यान से चलो। क्यों कह रही थी? Because again they were wearing new frocks. तो अब वो बड़ी थी, she was older, so she was kind of aware कि इफ अगर मलाशा ने जंप किया, स्प्लैश किया तो दोनों की फ्रॉक्स खराब हो जाएंगी। तो वो उसको वार्निंग दे रही थी, माइंड करो, है ना, ध्यान दो मलाशा। माइंड मलाशा यानी दिमाग मलाशा नहीं, माइंड मलाशा यानी जैसे हम कहते हैं ना माइंड योर बिजनेस, यानी ध्यान दो मलाशा, सावधानी से चलो, ठीक है। She had hardly said this when Malasha plumped down her foot so that the water splashed right onto Akulya's frock. अरे बाप रे, she had hardly said this यानी बस जैसे ही अकुल्या ने वो कहा होगा कि ध्यान से चलो, तब तक तो मलाशा का जो है प्लम्प्ड डाउन हर फुट, उसका पैर ऐसा नीचे हुआ कि वाटर जो है ना अकुल्या की फ्रॉक पे लग गया। ये पर्पसली नहीं था, देखो पर्पसली नहीं था, पंप्ड डाउन यानी एकदम से उसने पैर रख ही दिया। जब तक अकुल्या उसको वार्न करती कि ध्यान से चलो, तभी ये लाइन लिखी है, she had hardly said this, यानी उसने मुश्किल से ये बात कही होगी, मलाशा को सावधान किया ही होगा, तब तक उसका पैर प्लम्प डाउन हो गया और पानी उछल के जो है, मैं देखो यहाँ पे पैर ऐसे कर रही हूँ, <laughs> मतलब मैं इमेजिन कर पा रही हूँ उस चीज़ को कि उसने ऐसे किया और पानी जो है स्प्लैश होकर अकुल्या की, यानी वो जो बड़ी वाली लड़की है उसकी फ्रॉक पे आ गया। The frock was splashed and so were Akulya's eyes and nose. तो फ्रॉक पे तो पानी लग ही गया था गंदा, और जो है उसकी आंखों और नाक पे भी जो है, आँख और नाक पे भी जो है पानी लग गया था। मैं नाक को ऐसे नहीं कर रही हूँ, ये नोज है और ये आईज है, ठीक है भाई। चलो, When she saw the stains on her frock, she was angry and ran after Malasha to strike her. और जैसे ही उसने अपने फ्रॉक पे स्टेन देखे, स्टेन यानी दाग देखे, गुस्सा आ गया यार, और काफ़ी जायज़ भी है यार, नई नई फ्रॉक है, पानी डाल दिया, पानी स्प्लैश कर दिया तो उसे गुस्सा आया और वो मलाशा के पीछे भाग रही थी स्ट्राइक हर यानी उसे मारने के लिए, पकड़ने दौड़ने के लिए। तो Malasha was frightened and seeing that she had got herself into trouble, she scrambled out of the puddle and prepare to run home. तो मलाशा वाज फ्राइटेंड, यहाँ देखो डर के लिए दो वर्ड यूज किए गए थे, एक पीछे बेटा अफ्रेड भी यूज किया था और दूसरा वर्ड क्या है फ्राइटेंड। इन दोनों का ही मतलब होता है डरना। तो अब यार मलाशा छोटी थी, वो डर गई एकदम और उसको पता चल गया कि अब मैंने जो है खुद को मुश्किल में डाल दिया है। She scrambled out, scramble out यानी जल्दी से भगना पडल से बाहर, जिस पडल के वो अंदर थी, she scrambled out. Scrambled means क्या होता है, जल्दबाजी में एकदम भग के बाहर निकली और जो है घर दौड़ने के लिए वो निकल गई।
Just then Akulya's mother happened to be passing and seeing that her daughter's skirt was splashed and her sleeves dirty, she said. और उसी के जस्ट बाद यानी वो भग ही रही थी मलाशा कि अकुल्या नहीं जो बड़ी वाली है जिसकी फ्रॉक पे गंदा लग गया है पानी, उसकी माँ वहाँ से पास कर रही थी, वहीं से निकल रही थी। और उन्होंने जैसे ही देखा कि उनकी बेटी की जो फ्रॉक पे है गंदा पानी लग गया है, स्लीव्स वगैरह सब डर्टी हो गई हैं, तो उन्होंने कहा, she said, क्या कहा देखते हैं, you naughty dirty girl, what have you been doing, यानी उसको डांट लगा रही थी। देखो यहाँ पे ऐसे उसको डांट लगा रही थी मलाशा को कि नॉटी तुम बदमाश गंदी लड़की जो है क्या कर रही थी तुम। तो Malasha did it on purpose reply the girl. The girl यानी, और अकुल्या कहने लगी कि मलाशा ने जो है ना पर्पस से किया है, ये जानबूझ के किया है। तो एट दिस, और ये सुन के फिर उसकी मम्मी को जो है और गुस्सा आया। So at this Akulya's mother seized Malasha and struck her on the back of her neck. Malasha began to howl so that she could be heard all down the street. Her mother came out. तो यानी ये मुझे लगता है अपनी कॉलोनी और गली में तो आए दिन आपने बातें सुनी होंगी, है कि नहीं। तो इसमें जो है अकुल्या की मम्मी ने सीज, सीज करना किसी चीज़ को ग्रैब करना, जैसे मान लो देखा होगा अगर कोई आंटी है और कोई छोटा बच्चा है उसने कोई गलती करी तो यहाँ ऐसे नहीं कॉलर पकड़ के या गर्दन से पकड़ के ग्रैब करके ऐसे कान पकड़ के, तो वैसे ही अकुल्या की मम्मी ने जो है मलाशा को ऐसे पकड़ा and struck her on the back of her neck, यानी पीठ के पीछे ऐसे उसे पकड़ लिया, है ना। और मलाशा जो है हाउल हाउल यानी बहुत जोर से चिल्लाने लगी, रोने लगी, मम्मी मम्मी करके चिल्ला रही होगी भाई वो, और इतना जोर से चिल्लाया कि पूरी स्ट्रीट पे सब उसे सुन पाए। और ऑफकोर्स है भाई माँ तो अपने बच्चों की आवाज़ सुन लेती हैं, जैसे उसकी मम्मी ने आवाज़ सुनी वो बाहर आ गई। अब देखो आगे क्या होता है। What are you beating my girl for, said she and began scolding her neighbor. अब आ गई किसकी, मलाशा की मम्मी जी आ गई, तो वो बोली है कि तुम मेरी बेटी को क्यों डांट रही हो भाई, है ना। और जो है अपनी नेबर वही जो है पड़ोसन, ये देखो तू तू मैं मैं दोनों करने लगी। One word led to another and they had an angry quarrel, यानी एक शब्द से दूसरा शब्द निकलता गया, और जैसे लड़ाइयों में होता है लोग जो है अपना दिमाग वैसे ही खो बैठते हैं ना, एक कुछ बोलेगा दूसरा कुछ बोलेगा और बस बहस, क्वारल यानी बहस चालू हो गई। The men came out and a crowd collected in the street, everyone shouting and no one listening. तो जो है उनके घर से जो है आदमी लोग भी बाहर आ गए सब, है ना, वो भी आपस में लड़ने लगे। लड़ने में तो वैसे ही मजा आता है ना, ऐसा लगता है बढ़िया काम चल रहा है, सब आके लड़ने लगे, कोई एक दूसरे के नहीं सुन रहा था, पूरा जो है ना भीड़ एकदम जमा हो गई थी। They all went on quarreling till one gave another a push and the affair had very nearly come to blows when Akulya's old grandmother stepping in among them trying to calm them. The all went on quarreling, quarrel का मतलब क्या होता है, बहस। सब बहस करते गए और एक दूसरे को थोड़ी तो मतलब धक्का मुक्की वाला सीन भी बन गया था, मतलब ऐसा है कि लड़ाई करने पे उतर आए थे। तो उसके बाद ही क्या हुआ, अकुल्या है जो बड़ी वाली है उनकी ग्रैंड मदर यानी दादी मम्मी आई, और अब कैसे बड़े बुजुर्ग होते हैं भाई, तो वो कोशिश कराते हैं कि शांत कराएं, तो try to calm them, calm them यानी उन्हें शांत कराने लगे। तो देखो अब उनका भी क्या हाल किया। <laughs> What are you thinking of, friends? Is it right to behave so? On a day like this too, it is a time for rejoicing and not for such folly as this. तो वो देखो दादी माँ जो है समझाने लगी कि यार तुम लोग कैसे लड़ रहे हो, क्या सोच रहे हो तुम, इस दिन ऐसे लड़ रहे हो, ऐसा बिहेव करना चाहिए, इतने बड़े हो गए हो, और आज तो भाई अर्ली ईस्टर का दिन है, त्यौहार का दिन है, रिजॉइसिंग यानी तुम्हें इंजॉय करना चाहिए, अच्छे से रहना चाहिए, और इस दिन तुम लोग जो है इतना लड़ाई कर रहे हो, है ना। सच फॉली यानी ऐसी बहसबाजी, ऐसे कामों के लिए ऐसा दिन है क्या कोई, है ना। तो वो समझाने लगी। तो अब देखो फिर ये लोग क्या करते हैं। <laughs> They would not listen to the old woman and nearly knocked her off her feet. यानी अब वो जो है उनकी बात, बड़े बुजुर्गों की बात कहाँ सुनते हैं भाई, काम की बात बताते हैं, लेकिन लोग कहते हैं नहीं भाई आपको कुछ नहीं समझ आता है, तो उसकी बात सुनी ही नहीं दादी माँ की, और जो है nearly knocked her off. Knock off करने का मतलब क्या होता है, किसी को अपने रास्ते से हटा देना, ऐसा मतलब नहीं धक्का मार के हटाया, यानी उसकी बात नहीं सुनी, ठीक है। And she would not have been able to quiet the crowd if it had not been for Akulya and Malasha themselves, ठीक है। तो वो जो है क्राउड यानी जो पूरी भीड़ जमा इकट्ठी हुई थी, जो लड़ रहे थे, उनको वो नहीं रोक पाई। While the women were abusing each other, Akulya had wiped the mud off her frock and gone back to the puddle. देख रहे हो, जब तक वो मतलब औरतें, वो वुमेन एक दूसरे को अब्यूज कर रही थी, गलत गलत शब्द कह रही थी एक दूसरे को कि तुम ऐसी, तुम्हारी लड़की ऐसी, मतलब पूरे नहीं पूरी बातें चालू हो जाती है, जैसे लड़ाई में क्या करते हैं लोग, यही करते हैं, है ना। और तब तक ये लड़ रही थी, वहां पे जो अकुल्या है उसने क्या किया, उसकी फ्रॉक पे जो गंदगी लगी थी उसको वाइप ऑफ यानी ऐसे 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 साफ कर दिया, और वो तो वापस चली गई पडल में खेलने, वापस चली गई बढ़िया। She took a stone and began scraping away the earth in front of the puddle to make a channel through which the water could run out into the street. तो उसने एक पत्थर लिया और स्क्रैपिंग अवे यानी क्या, अनवांटेड कवरिंग, अर्थ पे जो कवरिंग रहती है, है ना, उसको हटा के उसने क्या किया, जैसे गड्ढा है तो ऐसे चाह रही थी गड्ढे से पानी निकल के जो है पूरी स्ट्रीट पे बढ़िया बह जाए, तो वो वहां पे उसे ऐसे करने लगी। ओहो पीछे आ जाओ। प्रेजेंटली मलाशा ज्वाइंड हर, और ये काम करने में मलाशा ने भी उसे ज्वाइन कर लिया। And with chip of wood helped her dig the channel. और वुड की चिप यानी एक छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा मान लो, है ना, चिप ऐसे मान लो, वो लेके वो भी उसके साथ सेम काम करने लगे। यानी एक चैनल ऐसा ऐसा, जैसे मान लो बेटा ये एक, हाँ ये एक मान लो पानी का है, ठीक है, पडल है, ठीक है, ऐसा कैसा पडल है, एक ही पडल बना देते हैं, ठीक है, ये पानी का एक पडल है। अब इसमें से जो है क्या निकल रहा है, ये पानी है, इसमें से इन्होंने एक चैनल बना दिया। चैनल यानी यहाँ से रास्ता बनाने गई कि यहाँ से जो है स्ट्रीम जैसा बढ़िया पानी होता हुआ जाए, यानी कुछ भी फन एक्टिविटी कर रही हैं दोनों बच्चों को क्या मजा ही आता है कुछ ना कुछ काम करने में। तो अकुल्या ने ये किया, मलाशा ने भी जो है लकड़ी का छोटा टुकड़ा देके उसकी मदद करने लगी। Just as the men were beginning to fight, the water from the little girl's channel ran streaming into the street towards the very place where the old woman was trying to pacify the men.
The girls followed it, one running each side of the little stream. तो जैसे ही ये जो है मैन, यानी यहाँ मैन से मतलब है जहाँ ये जो लोग, आदमी लोग सब सब लड़ रहे थे लोग। मैन का मतलब नहीं सिर्फ लड़कों की बात कर रहे हैं, यहाँ सबकी बात कर रहे थे कि जब ये लोग फाइट करने ही वाले थे, यानी हाथापाई होने वाली थी, तो ये जो गर्ल्स ने चैनल बनाया था ना, यहाँ से पानी निकल के स्ट्रीम में आने लगा, है ना। और कहाँ पे एग्जैक्टली जहाँ वो ओल्ड वुमन, जहाँ उनकी दादी मम्मी उनको शांत करा रही थी, पैसिफाई देम यानी to make somebody calm who is angry, pacify यानी जो गुस्से में हो उसे शांत करा रही थी, वहीं पे वो पानी आ गया। और मतलब पानी मान लो दौड़ते हुए आ रहा है, तो यहाँ पे ये जो दोनों लड़कियां ये भी मस्त दौड़ लगा रही हैं। आपको बेटा मैं हमेशा कहती हूँ लिटरेचर में कहानियाँ होती हैं तो यहाँ इमेजिन किया करो, है ना। आप अपने टाइम में भी अब बच्चे कुछ सेंस वाली चीज़ करेंगे कि मस्त वो तो बढ़िया अपना खेलने लगे, चैनल बनाया और वहीं पे पानी की तरफ वो छोटी सी स्ट्रीम बन गई थी, उसकी तरफ वो दौड़ रहे थे। Highly delighted and watching the chip float along on their stream, the little girls ran straight into the group of men and the old woman, seeing them, said to the men. मतलब वो लड़कियों ने अपना खेलना भी चालू कर दिया, पहले थोड़ा सा रोई, शिकायत करी, और यहाँ पे जो है बड़े लोग लड़ने लगे, लेकिन वो बच्चों को देखा, वो बच्चे भूल गए वो बात। तो यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी चीज़ आई है जिसे हम कहते हैं फॉरगिव एंड फॉरगेट। ये बात आप सुनते होगे, बहुत ही बचकानी लगती होंगी, लेकिन बेटा यही कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं लाइफ के जो आपको हमेशा फॉलो करने चाहिए। वो लड़कियों ने देखो गलती हुई, एक दूसरे को माफ़ भी कर दिया और भूल भी गई, और वो वापस खेलने लगे। और यहाँ ये आदमी लोग, मम्मी पापा, उनके घर के सब लोग जो है लड़ रहे थे। तो ये देख के ये बढ़िया देख रही थी और देखो खेल रही हैं मड में बढ़िया। तो वो ओल्ड वुमन, उनकी दादी मम्मा उन लोगों को कहती हैं, are you not ashamed of yourselves, आप लोग को खुद पे शर्म नहीं आती है? To go fighting on account of these lassies when they themselves have forgotten all about it and are playing happily together. Dear little souls, they are wiser than you. ये बात आती है, वो कहती हैं तुम लोग इन लासीज यानी इन यंग लड़कियों के लिए लड़ रहे हो जब वो खुद भूल गई इस बारे में, है ना। तुमको तो आ, तुम लड़ने चालू ही हो गए और ये जो है बच्चियां भूल भी गई और आराम से खेलने लगी। So dear little souls, dear little souls यानी एक रेफरेंस दे रही हैं कि है ना, they are wiser than you. ये जो छोटी बच्चियां हैं, है ना, ये जो छोटी प्यारी प्यारी बच्चियां हैं, ये तुमसे वाइसर हैं। वाइसर यानी तुमसे ज़्यादा दिमाग है इनमें, तुमसे ज़्यादा बुद्धिमान है ये, है ना। बड़े लोग क्या कहते हैं, बच्चों में दिमाग नहीं होता। बुद्धिमान किस सेंस में कि इन्होंने एक बहुत ही बढ़िया प्रिंसिपल ले रखा है, forgive and forget. And usually children जब अपन बच्चे होते हैं तो ये अपनी रहती है, अपने नेचर में रहता है, इतनी चीज़ें, इतने ग्रजेस याद नहीं रहते, किसी से बदला लेना, ये करना है, नहीं, भूल जाते हैं। थोड़ी सी बात हुई, चलो जो है ना कट्टी कर लेते हैं, तो बाद में पुच्ची भी कर लेते हैं, मतलब हो गई भाई बात, भूल गए। तो बचपन की कहानी थी। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं नहीं बड़े होके ऐसा नहीं हो सकता, हर चीज़ हो सकती है। देखो इससे क्या होगा, इससे खुद की लाइफ सिंपल होती है, सामने वाला जैसा भी हो, आपने फॉरगिव किया, आपने फॉरगेट किया, दैट्स इट. तो यही बात जो है यहाँ पे बताई जा रही है। मुझे ये स्टोरी पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है।
ठीक है, बहुत खुशी में अपने चिप को बहता हुआ देख वो लोगों के पास आई। उन्हें देख के दादी लोगों ने कहा, तुम्हें शर्म नहीं है? किसको कह रही है? उन सभी लोगों को कह रही हैं। तुम दोनों बच्चियों के लिए लड़ रहे हो जबकि ये सब भूल कर हंस खेल रहे हैं, ये तुमसे ज़्यादा बुद्धिमान है। The men looked at the little girls and were ashamed and laughing at themselves, went back each to his home. तो लड़के जो बच्चे हैं उनको देखने लगे सब लोग, है ना, उन छोटी बच्चियों को, और खुद पे उनको शर्म आई कि यार ये तो खेलने लगी और हम लड़ रहे थे। एंड लाफिंग एट देमसेल्व्स, वो खुद पे ही हंस रहे थे। वेंट बैक, और सब अपने अपने जो है वो जो भीड़ जमा थी वो सब अपने अपने घर चले गए। अब यहाँ पे कुछ लाइंस लिखी हैं। Except ye turn and become as little children, ye shall in no way enter into the kingdom of heaven. ये कुछ sayings हैं, है ना, related to Bible kind of sayings हैं ये। यहाँ पे ये वर्ड का मतलब क्या होता है? यूजुअली ये और दाओ ऐसे वर्ड्स होते हैं इंग्लिश में जो यूजुअली बाइबल से लिए जाते हैं, ऐसा है बाइबल से लिए जाते हैं। तो ये का मतलब पहली जगह पे है you. Except you turn and becomes as little children, ye shall in no way enter into the kingdom of heaven. तो इसका मैं आपको पूरा सार बताऊं तो ये कहना चाहते हैं कि जब तक, एक्सेप्ट ये टर्न, यानी जब तक आप, unless you will become like little children, जब तक आप एक छोटे बच्चे की तरह, छोटा बच्चा कैसा होता है, बिल्कुल उसको कोई टेंशन नहीं है, चीज़ों के बारे में बहुत चिंता नहीं करता, बहुत सोचता नहीं है, हाँ जो काम दिया है वो करता है, चीज़ों के साथ कोई गलती हुई हो, कोई भूल चूक हुई हो तो उसे भूल भी जाता है और सामने वाले को जल्दी से माफ़ भी कर देता है। तो ये लाइन कह गई है कि जब तक तुम एक छोटे बच्चे की तरह नहीं बन जाते हो तब तक तुम जो है स्वर्ग, किंगडम ऑफ हेवन एंटर नहीं कर पाओगे। यानी किंगडम ऑफ हेवन से मतलब है तब तक तुम सुखी नहीं हो पाओगे। And that is the reality of life. आप कितने भी बड़े हो जाओ भाई, अगर एक छोटे बच्चे की तरह अगर आप अंदर से नहीं सोचते हो, यानी चीज़ों को बदले की ऐसे रखते हो कि यार इसने मेरे साथ ऐसा किया तो मैं भी इसके साथ ऐसा करूंगी, या फिर बहुत सारा चिंता करते हो, टेंशन करते हो, तब तक आप जो है सुखी नहीं रह सकते। किंगडम ऑफ हेवन का मतलब हेवन यार हमको कहीं जाना नहीं है, यहीं पे ही है जहां हम रह रहे हैं। तो यहाँ पे सुख और शांति से कैसे रह सकते हैं? जब हम एक छोटे बच्चे का माइंडसेट अपना लें। ठीक है, तो इस पूरी लाइन का ये मतलब है। I hope it is very clear. मुझे लगता है आपको इस चैप्टर से ना काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, और अगर हाँ लगता है कि ये स्टोरी बहुत अच्छी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज़ बताना कि आपको स्टोरी कैसी लगी। ठीक है, अपने वर्ड्स में बताओ आपको ये स्टोरी कैसी लगी। तो इसी के साथ ख़त्म होता है हमारा chapter 8 little girls wiser than men. उम्मीद करती हूँ बेटा सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे, और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है भाई जो आपको देता है बिल्कुल ही फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। तो इस साइड पे बेटा हमारे इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम दोनों चैनल्स हैं, यानी जितने भी कोर्सेज हैं सभी फ्री ऑफ कॉस्ट है। So see you all in the next session जिसमें हम इसी लेसन के क्वेश्चन आंसर्स को कवर करेंगे। See you, good bye.